नमस्कार दोस्तों, राजस्थान इतिहास के अंदर राजस्थान के प्रमुख राजवंशों से संबंधित 150 महत्वपूर्ण प्रश्न आज हम देख रहे थे दोस्तों, जिसका ये पार्ट नंबर तीन रहेगा, जिसमें 50 प्रश्न रहेंगे और इसी के साथ हमारे 150 प्रश्न है वो कंप्लीट हो जाएंगे दोस्तों। इससे पहले अगर आपने पार्ट वन व पार्ट टू नहीं देखा है तो राजस्थान इतिहास प्लेलिस्ट में जाकर दोनों पार्ट आप देख लीजिए। और ये डेढ़ सौ क्वेश्चन, ये 150 क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। चलते हैं आज के इस क्लास की ओर। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर 101 आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। उस समय का संस्कृत महाविद्यालय विख्यात एडाई दिन का झोंपड़ा का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? एडाई दिन का झोंपड़ा जो अजमेर में स्थित है, इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? विग्रहराज चतुर्थ, अजयराज, पृथ्वीराज प्रथम या अर्णोराज? विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अग्निकुंड के सिद्धांत के अनुसार उत्पन्न अंतिम व चौथा वीर राजपूत योद्धा कौन सा था? चौहान, प्रतिहार, सोलंकी या परमार? ऑप्शन एस सही रहेगा, चौहान दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक ने चौहानों को निम्न में से किसका वंशज बताया है? किसका वंशज बताया है? ब्राह्मण वंशीय, सूर्यवंशीय, चंद्रवंशीय या रामवंशीय? सही रहेगा आपका ऑप्शन बी, सूर्यवंशीय बताया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चौहान शासकों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण किस शिलालेख में बताया गया है? कुंभलगढ़ शिलालेख, बिजोलिया शिलालेख, रणकपुर शिलालेख, आमेर शिलालेख। सही रहेगा आपका ऑप्शन बी यहाँ पे। चौहान शासकों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बिजोलिया शिलालेख में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चौहान राजा पृथ्वीराज तृतीय का जन्म हुआ था अहिलपाटन में, चंपारण में, सांभर में या परबतसर में? सही रहेगा आपका ऑप्शन ए यहाँ पे अहिलपाटन में दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नाडोल की चौहान शाखा की स्थापना की कान्हड़ देव ने, लक्ष्मण चौहान ने, वासुदेव चौहान ने, गोविंद देव ने। किसने की थी नाडोल की चौहान शाखा की स्थापना दोस्तों? लक्ष्मण चौहान ने। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चौहानों की देवड़ा शाखा का राज्य कहाँ था? सांबर, सिरोही, नाडोल या जालोर? चौहानों की देवड़ा शाखा का राज्य था सिरोही के अंदर। ब ऑप्शन सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट में चलते हैं। सिरोही के किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी दोस्तों? शिवदान सिंह ने, कीर्तिपाल ने, सहसमल ने, शिव सिंह ने।
कीर्तिपाल ने। किसने? सॉरी सॉरी मित्रों, शिव सिंह ने की थी। आपका ऑप्शन दस सही रहेगा। सिरोही के शासक थे शिव सिंह, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। रणथंभौर के हमीर के विरुद्ध किस मुस्लिम सेनानायक ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था दोस्तों? खिज्र खान ने, नुसरत खान ने, अलुगू खान ने या मीर मोहम्मद शाह ने? ऑप्शन ब नुसरत खान ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अर्णोराज के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए दोस्तों। देखते हैं दोस्तों, पहला कथन क्या है? अपने राजकाल में प्रारंभ में उसने एक गजनवी आक्रमण को खदेड़ा था। सही बात है दोस्तों। वह मालवा के नरवर्मन को पराजित करने में सफल रहा, यह भी सही है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों। उसने अपने चालुक्य नरेश जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह किया, नहीं किया दोस्तों। वह अपने ही पुत्र के द्वारा मारा गया, यह भी सही है। तो यहाँ पे दोस्तों आपके कौन कौन से कथन सत्य हैं? एक, दो और चार, वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। रणथंभौर की विजय के उपरांत अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग को किसके अधिकार में सौंपा था दोस्तों? अमीर अली, उलूग खान, लियाकत खान, उमर अब्दुल्ला। सही रहेगा उलूग खान के नेतृत्व में या अधिकार में रणथंभौर दुर्ग को सौंपा था। नेक्स्ट में चलते हैं। किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? पृथ्वीराज तृतीय ने, अजय राज ने, अर्णोराज ने या विग्रहराज ने? अजय राज ने। वह ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे में तराइन के युद्ध में किस चौहान शासक को आक्रमणकारी शहाबुद्दीन गोरी से लड़ना पड़ा था दोस्तों? किस चौहान शासक को लड़ना पड़ा था? पृथ्वीराज प्रथम को, पृथ्वीराज तृतीय को, विग्रहराज चतुर्थ को या अर्णोराज को? पृथ्वीराज तृतीय को। वह ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चौहानों के रणथंभौर शाखा का प्रवर्तक था। रणथंभौर शासक, जो रणथंभौर शाखा है चौहानों की, उसके प्रवर्तक कौन था दोस्तों? वासुदेव, गोविंदराज, कीर्तिपाल, रणमल। सही रहेगा आपका ऑप्शन ब गोविंदराज दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। जालोर को जीत करके अलाउद्दीन ने जालोर का नाम क्या रखा था दोस्तों? खेराबाद, खिरजाबाद, जलालाबाद, सलेमाबाद। जलालाबाद नाम रखा था जालोर का दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों की सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय का परामर्श देने वाला मंत्री कदमवास, वल्लभ, चंद्रबरदाई या कीर्तिपाल। गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों की सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय को परामर्श देने वाला मंत्री कौन सा था दोस्तों? कदमवास। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस इतिहासकार ने चौहानों को ब्राह्मण वंश से उत्पन्न होना माना है दोस्तों?
गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने, विलियम क्रुक ने, डॉक्टर भंडारकर ने या नैणसी ने? किसने माना है? डॉक्टर भंडारकर ने। स ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अंग्रेजों ने मंगलोर के युद्ध 1821 में कोटा महाराजा के विरुद्ध किसकी सहायता की थी? बलवंत सिंह की, जालिम सिंह की, रतन सिंह की या शंभू सिंह की? किसकी सहायता की थी दोस्तों? जालिम सिंह की। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मुवक किस वंश का शासक था? चाहमान का, प्रतिहार का, सोलंकी का या कछुआ का? यहाँ चौहान है दोस्तों। ए ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ललित विग्रहराज का रचयिता सोमवेद सोमदेव किस चौहान शासक के दरबार में था? पृथ्वीराज प्रथम, विग्रहराज चतुर्थ, अजयराज या अर्णोराज? विग्रहराज चतुर्थ के दोस्तों। वह ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तेरह में रणथंभौर आक्रमण के दौरान अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनानायक मारा गया था? उलुगू खां, नुसरत खां, मीर कासिम, खिजर खां। कौन मारा गया था? नुसरत खां दोस्तों। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बूंदी में रंगमहल का निर्माण करवाया छत्रसाल ने, शामवंत सिंह ने, पृथ्वीराज द्वितीय ने, रतन सिंह ने। किसने करवाया था दोस्तों? छत्रसाल ने। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पृथ्वीराज चौहान ने पराजित किया था चंदेल शासकों को, भंडानकों को, चालुक्य वंशी शासकों को या उपरोक्त सभी को? उपरोक्त सभी को पृथ्वीराज ने पराजित किया था दोस्तों। The option सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा शासक जालोर के चौहान वंश से संबंधित नहीं था? वत्सराज, कीर्तिपाल, समर सिंह या उदय सिंह? कौन सा दोस्तों? वत्सराज। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। दलपुंगुल विश्व विजेता की उपाधि किसने धारण की थी? विग्रहराज चतुर्थ ने, पृथ्वीराज तृतीय ने, अर्णोराज ने या अजय राज ने? किसने की थी दोस्तों? पृथ्वीराज तृतीय ने धारण की थी विश्व विजेता दलपंगुल की उपाधि। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किसने लिखा था कि अर्णोराज ने अजमेर को तुर्कों के रक्त से शुद्ध करने के लिए अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया था? चंद्रबरदाई ने ऐसा लिखा, जयानक ने लिखा, सोमदेव ने लिखा या मेरुतुंग ने ऐसा लिखा? किसने लिखा था दोस्तों? जयानक ने। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों।
बिसलदेव रासो नामक ग्रंथ किसने लिखा? नरपति नाहले ने, जयचंद ने, नयन चंद सूरी ने, मेरुतुंग ने। बिसलदेव रासो नामक ग्रंथ नरपति नाहले ने लिखा। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पाहोबा के शासक परमार्दी देव के सेनानायक आला उदल को किसने पराजित किया? अजयराज ने, पृथ्वीराज चौहान ने, अर्णोराज ने या विग्रहराज चतुर्थ ने? पृथ्वीराज चौहान ने। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किसने कराया? अजयराज ने, अर्णोराज ने, विग्रहराज चतुर्थ ने या पृथ्वीराज चौहान ने? अर्णोराज ने दोस्तों। वह ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। किस शासक को आनाजी के नाम से जाना जाता है? अजयराज को, अर्णोराज को, विग्रहराज चतुर्थ को, पृथ्वीराज चौहान को। आनाजी के नाम से अर्णोराज को जाना जाता है। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। किस वर्ष अजय राज ने अजयमेरू का निर्माण कराया था? एक एक हजार एक सौ ग्यारह ईस्वी में, एक हजार एक सौ तेरह ईस्वी में, एक हजार एक सौ पंद्रह ईस्वी में या एक हजार एक सौ सोलह ईस्वी में? अजय राज ने अजमेरू अजयमेरू का निर्माण किस वर्ष करवाया था दोस्तों? एक हजार एक सौ तेरह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बिजोलिया के शिलालेख से प्राप्त होता है कच्छावाओं का इतिहास, चौहानों का इतिहास, राठौड़ों का इतिहास, गुर्जर प्रतिहार का इतिहास। किसका इतिहास? चौहानों का इतिहास दोस्तों। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। जालोर के कानड़ देव के किस पुत्र का प्रेम प्रसंग अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा के साथ था, जो जालोर युद्ध का कारण बना दोस्तों? अजय देव, वीरमदेव, अभयदेव, विलासदेव। सही रहेगा आपका ऑप्शन ब वीरमदेव का दोस्तों। अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा के साथ प्रेम प्रसंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अर्ली चौहान डायनेस्टी के लेखक है Kayam Khan Raso, doctor Gopinath Sharma, doctor Dasharath Sharma, William Crook. Early Chauhan dynasty है, इसके लेखक कौन है दोस्तों? डॉक्टर दशरथ शर्मा। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हमीर के कोटिजन अश्वमेघ जैसा का राजपुरोहित था विश्वरूप, सदाशिव, राजगुरु, हालगुरु। कौन था दोस्तों? विश्वगुरु, विश्वरूप, सॉरी गुरु नहीं, विश्वरूप। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। चौहान जालोर की चौहान शाखा का संस्थापक था कीर्तिपाल, अजयपाल, गोविंदराज, बाण।
भट्ट। कौन था दोस्तों? कीर्तिपाल। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। किस राजस्थानी ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी के जालोर पर आक्रमण का उल्लेख मिलता है? मारवाड़ री ख्यात, हमीर रासो, कानड़ दे प्रबंध, मारवाड़ रा परगना री विगत। कौन से राजस्थानी ग्रंथ के अंदर अलाउद्दीन खिलजी के जालोर पर आक्रमण का उल्लेख मिलता है दोस्तों? कानड़ दे प्रबंध के अंदर। सही ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अजमेर में हमें रानी सोमलेखा के सिक्के मिलते हैं। ये किसकी पत्नी थी? अजयराज चौहान की, अर्णोराज चौहान की, वासुदेव चौहान की, विग्रहराज चतुर्थ की। किसकी थी दोस्तों? अजयराज चौहान की। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पृथ्वीराज चौहान कितनी आयु में अजमेर के शासक बने थे? दस वर्ष, ग्यारह वर्ष, बारह वर्ष या तेरह वर्ष? ग्यारह वर्ष की उम्र में पृथ्वीराज चौहान अजमेर के शासक बन गए थे। नेक्स्ट में चलते हैं। संयोगिता कहाँ की रानी थी? कनौज के श्रीचंद की पुत्री, कनौज के जयचंद की पुत्री, पाहोबा के रतन सिंह की पुत्री, पाहोबा के राम सिंह की पुत्री। कनौज के जयचंद की पुत्री थी संयोगिता दोस्तों। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस युद्ध के बाद भारत में मुस्लिम शासन की स्थापना हुई? तराइन का प्रथम युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध, जालोर का द्वितीय युद्ध। सही आंसर रहेगा आपका यहाँ पर तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद। तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद भारत के अंदर मुस्लिम शासन की स्थापना शुरू हो गई थी। नेक्स्ट में चलते हैं। अहिछत्रपुर निम्न में से किसकी राजधानी थी? चौहानों की, परमारों की, मीणाओं की या कच्छावाओं की? जो अहिछत्रपुर नागौर किसकी राजधानी थी? चौहानों की। ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तराइन का द्वितीय युद्ध मोहम्मद गोरी व पृथ्वीराज चौहान के बीच कब लड़ा गया? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। द्वितीय युद्ध की बात हो रही है दोस्तों तो वह ऑप्शन सही रहेगा। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में ये युद्ध लड़ा गया था और प्रथम युद्ध लड़ा गया था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। नेक्स्ट में चलते हैं। निम्न में से कौन सा ग्रंथ कुंभा की रचना नहीं है? कलानिधि, रसिक प्रिया, सुधा प्रबंध, नृत्य रत्न कोश। कौन सी, कौन सा ग्रंथ है जो कुंभा के द्वारा नहीं रचा गया है दोस्तों? कौन सा है? कलानिधि। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। महाराणा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ संगीत राज कितने कोषों में विभक्त है दोस्तों?
पांच कोसों के अंदर संगीत राज जो ग्रंथ है वो विभक्त है। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। राणा राजसेन राज सिंह समकालीन था जहांगीर के, औरंगजेब के, अकबर के या शाहजहां के? किसके समकालीन था? औरंगजेब के। वह ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? इब्राहिम लोदी को महाराणा सांगा ने कौन से युद्ध में हराया था? खानवा के युद्ध में, खातौली के युद्ध में, हल्दी घाटी के युद्ध में, जालोर के युद्ध में। खातौली के युद्ध में महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं। खानवा में बाबर के विरुद्ध सांगा की सहायता के लिए किसके नेतृत्व में मारवाड़ी सेना भेजी गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खानवा में बाबर के विरुद्ध सांगा की सहायता के लिए किसके नेतृत्व में मारवाड़ी सेना भेजी गई थी? चंद्रसेन, मालदेव, वीरमदेव, कीर्तिपाल। सही रहेगा आपका ऑप्शन ब मालदेव दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हल्दीघाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य था राणा प्रताप को अपने अधीन लाना, मान सिंह को मेवाड़ का राजा बनाना, राजपूतों में फूट डालना, साम्राज्य का विस्तार। सही यहां पे रहेगा आपका ऑप्शन है राणा प्रताप को अपने अधीन लाना दोस्तों। और चलते हैं दोस्तों 150 नंबर और अंतिम क्वेश्चन की ओर। 1578 ईस्वी में कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया? अलाउद्दीन खिलजी ने, शाहबाज खान ने, महमूद गजनवी ने या औरंगजेब ने? किसने किया था? शाहबाज खान ने। वह ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ तीन भागों के अंदर हमने राजस्थान के प्रमुख राजवंश से रिलेटेड 150 प्रश्न देख लिए हैं। कैसे लगे ये प्रश्न? अगर किसी भी प्रकार के प्रश्न में आपको दिक्कत आई है तो कमेंट करके जरूर बताएं मित्रों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।